जय श्री राम, जय माता दी फ्रेंड्स। आज इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी आप सभी लोगों से कि tulsi ki manjari कब निकालें, कैसे निकालें और tulsi ki manjari निकालने से क्या फ़ायदा होता है, हरी मंजरी का क्या करें, सूखी मंजरी का क्या करें। तो वीडियो में बने रहिएगा आप सभी लोग। अगर कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो तुलसी का मंजरी, tulsi manjari सेवा बहुत ही बड़ी सेवा मानी जाती है फ्रेंड्स। तो आप सभी लोग जल नहीं दे सकते, दीपक नहीं लगा सकते, कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो tulsi manjari का जो सेवा होता है वो सेवा ज़रूर से ज़रूर करें। तुलसी की सेवा में सबसे बड़ी सेवा मानी जाती है tulsi manjari हटाने की सेवा। समय समय पर tulsi ki manjari हटाते रहना चाहिए फ्रेंड्स। tulsi माता के ऊपर बोझ होता है इसका और हमें बिल्कुल भी इसका फल प्राप्त नहीं होता। जो भी हम पूजा पाठ करते हैं हमें उसका एक परसेंट भी फल नहीं मिलता है। इसलिए आप पूजा पाठ ना करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बट समय समय पर tulsi manjari हटाते रहिए और माता रानी के सर पे जो बोझ रहता है उस बोझ को आप सभी लोग हटाते रहिए। यही जानकारी मैं दूंगी आप सभी लोगों को, वीडियो में बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स, पहली बात तो आप सभी लोग अगर tulsi manjari हटा रहे हैं और tulsi manjari सूखी है तो tulsi manjari का जो सूखी tulsi manjari होती हैं, ये देखिए, ये सूखी और पकी हुई tulsi manjari होती हैं। तो इनको निकालकर आप सभी लोग इनका बीज जो होता है ये वापस से आप तुलसी में डाल सकते हैं और दूसरा पौधा, नया पौधा निकल आएगा फ्रेंड्स। बाकी मैं बाद में बताऊंगी कि फिर उसका आपको इसका क्या करना है। बीज तो यूज़ में आ जाएगा लेकिन इसको आपको कूड़े कचरे में नहीं फेंकना है। तो इसको आप क्या करेंगे वो मैं अभी बाद में बताऊंगी आप सभी लोगों को। और बहुत लोगों का मानना है कि अगर हम तुलसी नया मेरे घर में उग जाएगा तो हमें विवाह करवाना पड़ेगा। ऐसा कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स। tulsi vivah kartik mass में सभी करते हैं, ये पता है आप लोगों को। बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर आपने तुलसी का पौधा उगाया तो आपको विवाह करवाना पड़ेगा, ऐसा कोई मान्यता नहीं है, कुछ भी नहीं है, कहीं शास्त्रों में नहीं लिखा है। तो ये तो हो गई पकी वाली मंजरी की बात। अब हम बात करते हैं हरी मंजरी, जो कि आप सभी लोग देख सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे पास अभी हरी मंजरी है जो मैं हटा रही हूँ माता रानी के सर से बोझ। तो अगर आप लोगों को अगर चढ़ाने के लिए मंजरी तोड़ रहे हैं आप सभी लोग, बृहस्पति भगवान को चढ़ाया जाता है, श्री हरि विष्णु को, तो आप सभी लोग इस तरीके से मंजरी तोड़ें जिसमें थोड़ी सी पत्ती भी लगी हो। ये देख सकते हैं आप सभी लोग, इस तरीके की मंजरी तोड़ें और भगवान विष्णु को अर्पित करें। भगवान विष्णु को तुलसी दल बहुत प्रिय है, तो इस तरीके से मंजरी आप लोग हरी मंजरी अर्पित करें। या ठाकुर जी को अर्पित कर रहे हैं मंजरी तो भी इसी तरीके से अर्पित करें जिसमें पत्ती भी हो और मंजरी दोनों हो। और ये देखिए हरी मंजरी हो, सूखी ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा।
शुक्रवार को माता लक्ष्मी जी को भी तुलसी मंजरी अर्पित की जाती है फ्रेंड्स, जिससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, कभी लक्ष्मी की कमी नहीं होती है। अगर आप लोग नहीं मान रहे हैं तो एक बार आजमा कर देखिए। शुक्रवार का व्रत कर रहे हैं तो भी, नहीं कर रहे हैं तो भी आप लोग शुक्रवार को माता लक्ष्मी को तुलसी मंजरी ज़रूर से ज़रूर अर्पित करें और जो भी आपकी मन्नत है उसे मांग कर तुलसी मंजरी अर्पित करें। घर में सुख समृद्धि बनी रहती है फ्रेंड्स। और श्री हरि विष्णु को आप लोग बृहस्पतिवार का व्रत कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं भी कर रहे हैं तो आप लोग तुलसी मंजरी का 108 मंजरी ले लीजिए, 111 ले लीजिए, 107 ले लीजिए, जिस तरीके से हो पाए आप लोगों से, और इसका आप सभी लोग माला बना लीजिए। इस तरीके की मंजरी होनी चाहिए। मैं आप सभी लोगों को बार बार ये चीज़ें नोटिस करवा रही हूँ कि अगर आप लोगों को भगवान को अर्पित करना है तो मंजरी का ध्यान रखें कि किस तरीके की मंजरी आपको लेना है, जिसमें पत्ती के साथ साथ मंजरी हो, उस तरीके की मंजरी लेना है आप सभी लोगों को। और 108, 111, 107 इस तरीके से करके आप लोगों को माला बना लेना है और श्री हरि विष्णु को आपको बृहस्पतिवार के दिन अर्पित कर देना है फ्रेंड्स, और अपनी मन्नत को बोलकर अर्पित करना है। और बृहस्पतिवार को अर्पित करने के बाद आपको शुक्रवार को ये माला हटा लेना है और साफ़ सुथरे आपकी तिजोरी है या कोई भी साफ़ सुथरी जगह है वहाँ लाल कपड़े में लपेट कर इसको रख देना है। गंदे हाथों से बार बार टच नहीं करना है। आप कुछ ही दिनों में इसका फ़र्क नज़र दिखेगा आप लोगों को और घर में हमेशा आपकी लक्ष्मी का वास बना रहेगा फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर से ज़रूर कर कर देखिए बृहस्पतिवार के दिन 108, 11 जो भी हो मैंने बताया आपको, उस तरीके से आप माला बनाकर श्री हरि को अर्पित करिए और जो भी आपकी मन्नत है उसे बोलकर अर्पित करिए और फिर उठाकर अपनी तिजोरी में रख लीजिए। आप देखेंगे आपको फ़र्क खुद ही नज़र आएगा। जैसा कि अभी kartik mass लगने वाला है फ्रेंड्स, तो आप सभी लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो समय समय पर तुलसी की मंजरी हटाते रहना, ये बहुत बड़ी सेवा होती है। दीपक नहीं लगाते हैं एक महीना कोई बात नहीं है, बट tulsi ki manjari की सेवा ज़रूर से ज़रूर करना kartik mass में। tulsi ki manjari की सेवा बहुत बड़ी सेवा मानी जाती है, इसलिए मैं बार बार आप सभी लोगों से बोल रही हूँ कि अगर कुछ नहीं कर सकते हैं तो tulsi manjari सेवा ज़रूर से ज़रूर कीजिए। और ये जो मैंने बोला था आप लोगों को बाद में बताऊंगी, ये पकी हुई तुलसी की बीज तो आप यूज़ कर लेंगे, बट इसका क्या करना है, कूड़े कचरे में नहीं फेंकना है, मैंने आप लोगों को बोला था, तो इसके लिए मैं बता रही हूँ कि आप लोगों को क्या करना है। क्योंकि tulsi ki manjari तो हमने हटा लिया फ्रेंड्स, बट इसका क्या करना है, इसको इधर उधर हमें नहीं फेंकना है, जिससे हमें बहुत पाप लगेगा। और अभी ये तो चलो पकी है कोई बात नहीं, वो रखने से सारी सूख जाएंगी, फिर इसका हम क्या करेंगे, तो रखने के बाद हम क्या करेंगे, जो भी बीज निकलेगी, मैंने बताया आप लोगों को कि एक पौधे में गमले में डाल देना, जिससे कि एक नई तुलसी हमें मिल जाएंगी। और जो ये बचेगा इसका, ये चीज़ें हैं जो देख सकते हैं। इसको हमें सुखाकर पीस कर रख लेना है, काढ़ा या फिर चाय वगैरह में यूज़ कर लेंगे हम, जिससे हमारा ये कचरा भी नहीं होगा, कचरे में नहीं जाएगा, हमें किसी तरीके का पाप भी नहीं लगेगा और हमारा मतलब हमारे काम में यूज़ भी हो जाएगा फ्रेंड्स। तो आप इसको चाय में, काढ़े में, किसी चीज़ में अच्छे से यूज़ करते हैं तो कर सकते हैं। इसको पीस कर सुखाकर हमें किसी डब्बे में रख लेना है और समय समय पर हम यूज़ कर लेंगे। काढ़ा बना रहे, चाय बना रहे, जिसमें हमारी इच्छा होगी हम डाल सकते हैं। तो इसका ऐसे यूज़ करना है फ्रेंड्स। और तुलसी की मंजरी लगी है तो समय समय पर हटाकर आप ठाकुर जी को अर्पित करते रहिए, लक्ष्मी जी को अर्पित करते रहिए और बृहस्पति भगवान को अर्पित करते रहिए, श्री हरि विष्णु को। हमारा यूज़ भी हो जाएगा, हमें पुण्य भी मिल जाएगा। बहुत बड़ा भार माना जाता है तुलसी मैया के सर पे तुलसी मंजरी, जिससे कि तुलसी जी लटक भी जाती है नीचे को इससे और पनपती भी नहीं है उस तरीके से, जिस तरीके से हरी भरी उन्हें रहना चाहिए उस तरीके से हरी भरी भी नहीं रहती हैं फ्रेंड्स। तो समय समय पर तुलसी मंजरी हटाते रहिए। और आप लोगों को मेरी ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और ऐसी ही जानकारी पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स। तो चलो फ्रेंड्स, मैं अभी चलती हूँ, तुलसी की मंजरी हटा लेती हूँ क्योंकि मैंने अभी थोड़ी सी ही मंजरी हटाई है और वीडियो शूट करने लग गई आप लोगों के लिए। अभी बाकी सारी मंजरी लगी हुई हैं तो मैं हटाऊंगी। चलो आप लोगों को दिखाती भी हूँ कि अभी कितनी मंजरी लगी है जो मुझे हटाना है। ये देख सकते हैं आप सभी लोग, अभी बहुत सारी मंजरी लगी है इस तरीके से करके, ये देखिए इस तरीके से और इस तरीके से मैं अब सारी मंजरी को हटाऊंगी। वीडियो मैंने शूट कर लिया है और देख सकते हैं अभी बहुत सारी मंजरी है, तो मैं इन सारी मंजरी को हटाऊंगी और फिर उसके बाद सूख जाएगा तो मैं जिस तरीके से आप लोगों को बताई हूँ उसी तरीके से मैं भी यूज़ कर लूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। जय माता दी, जय श्री राम।